हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका सुपर कोचिंग रेलवे पे और स्वागत है आपका एपिसोड फाइव में, जहां पर मैं आज आपको बताने वाला हूं senior clerk cum typist के बारे में कि उनका वर्क क्या होता है, उनका जो है सैलरी स्ट्रक्चर क्या होता है, उनके जो मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो हम लोग आज इस पे बात करने वाले हैं। इससे पहले मैंने आपके लिए चार एपिसोड जो है रिलीज करवाए थे ट्रिपल सी टी एस पे, मतलब chief commercial cum typist supervisor पर, स्टेशन मास्टर पर, गुड्स ट्रेन मैनेजर पर और junior account assistant cum typist पे मैंने ऑलरेडी क्लासेस करवा दी है, मतलब वहां पर मैंने आपको डिटेल बताया था। आज ये जो पांचवी कैटेगरी है जो कि दोस्तों ग्रेजुएशन लेवल के अंतर्गत आई है एनटीपीसी में, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी में आठ हज़ार एक सौ तेरह जो वैकेंसीज आई हैं उनमें से एक कैटेगरी ये है senior clerk cum typist. तो अभी दोस्तों जो मैंने आपको पिछली एपिसोड में बताया था, इनका और उनका कार्य सेम होता है, बस डेजिग्नेशन का फर्क होता है। ये senior clerk cum typist होते हैं और वो दोस्तों जूनियर अकाउंट जो है असिस्टेंट कम टाइपिस्ट है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब क्या क्या फर्क है इसे हम बात करते हैं। अगर मैं senior clerk cum typist की बात करूं तो इनका पहला रोल होता है सुपरविजन ऑफ क्लर्कियल वर्क। जितने भी दोस्तों क्लर्कियल वर्क कर रहे होंगे वो इनके अंडर में होंगे। जैसे कि जूनियर कम, मैंने आपको बताया जूनियर अकाउंट असिस्टेंट जो होंगे वो दोस्तों इन्हीं के अंडर में होंगे और वो लोग इन्हीं को असिस्ट भी करेंगे। मैंने लास्ट उसमें पॉइंट भी बताया था कि सीनियर को असिस्ट करते हैं या किसी भी फाइल या फिर फाइनेंशियल जो है डॉक्यूमेंट बनाने में, तो वो असिस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। सारे जो छोटे लोग मतलब होंगे वो इन्हीं के अंडर में होंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिए किसके, senior clerk cum typist के अंदर। अगला जो इनका कार्य है data entry and typing. Same दोस्तों जूनियर जैसे जूनियर असिस्टेंट का था काम वैसे इनका भी है, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट की तरह senior clerk जो senior clerk होंगे उनका भी सेम काम होगा कि डाटा को एंट्री करना, उसको टाइप करना, ठीक है। तीसरा काम होता है इनका मेंटेनिंग रिकॉर्ड। अब मेंटेनिंग रिकॉर्ड क्या है दोस्तों, जैसे कि दोस्तों मान लीजिए कि कोई भी ऑर्गेनाइज की जा रही है फाइल, ठीक है, या फिर किसी फाइल को मैनेज करना है, कोई भी रिकॉर्ड्स रखने हैं या कोई भी रिलेटेड, मतलब मान लीजिए कि जैसे दोस्तों आज कोई ट्रेन से रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट है, फॉर एग्जाम्पल कि कोई ट्रेन रिलीज की गई है, उसके रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट्स है, तो वो इनके पास होंगे, ठीक है, उसको मैनेज करके रखा जाएगा। या फिर स्टेशन में जो दोस्तों जिस स्टेशन में ये कार्य कर रहे होंगे, फॉर एग्जाम्पल कल आप बन जाते हो senior clerk cum typist, तो आपके स्टेशन में जो भी दोस्तों वर्क हो रहा होगा उसका रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए, क्योंकि कल को अगर क्वेश्चन उठता है कि भाई हमने इतने पैसे जो है अलॉट किए थे, क्या इसका जो है वर्क पूरा कराया गया, तो वो आपके पास जो है रिकॉर्ड होगा, तभी तो आप इनको शो कर पाओगे, है ना। तो ये भी रिकॉर्ड इन्हीं के पास होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, चाहे फाइनेंस की बात कर ले चाहे फिर अदर डॉक्यूमेंट्स की बात कर ले। अगला जो है कोऑर्डिनेशन ऑफ ऑफिस टास्क, ठीक है, जो भी ऑफिस टास्क होंगे उनको कोऑर्डिनेट कौन कर रहा होगा, तो वो यही कर रहे होंगे। फॉर एग्जांपल कि इन जैसे आप मान लीजिए कल बन जाते senior clerk cum typist, तो आपके अंडर में कौन होंगे, junior account assistant cum typist होंगे। तो आप क्या करोगे, बहुत सारे होंगे वो, ठीक है, तो उनको कोऑर्डिनेट करोगे, साथ में अदर टीम को भी कोऑर्डिनेट कर रहे होगे, है ना, ये भी याद रखिएगा। जो भी ऑफिस टास्क होगा जो है यहाँ पे कार्यालय से रिलेटेड जो भी वर्क होंगे उसके लिए ये कोऑर्डिनेट कर रहे होंगे, ठीक है। प्रिपेयरिंग रिपोर्ट्स, और ये रिपोर्ट भी प्रिपेयर करेंगे, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। जो भी रिपोर्ट्स वगैरह तैयार करनी है, कल को मान लीजिए कि सरकार बोलती है कि हमें इस स्टेशन पे कितने खर्चे हो रहा है, कहाँ कहाँ पे खर्चा हो रहा है, उस आपके हमको रिपोर्ट चाहिए है, ठीक है, तो वो सारी रिपोर्ट यहाँ से जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद जो है असिस्टिंग विथ ऑडिट, ऑडिट में ये मदद कर रहे होंगे, ठीक है, जो भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, जो भी रिपोर्ट की रिक्वायरमेंट होगी, अगर एक्सटर्नल या इंटरनल ऑडिट करवाना है, मान लीजिए कल को इनको ऑडिट करवानी है कि भाई देखे कार्य हो रहा है कि ये नहीं हो रहा है, तो ये इंटरनली ऑडिट करवा सकते हैं, या बाहर से भी बोल सकते हैं कि आप हमारे यहाँ पर आके जो है ऑडिट करिए, हम आपको असिस्ट करेंगे चेक करने में, है ना। तो इंटरनल और एक्सटर्नल ऑडिट भी इनका कार्य होगा। सपोर्टिंग टू सीनियर ऑफिशियल, जो इनके सीनियर होंगे उनको जो है सपोर्ट करना, ठीक है, अगर कोई भी कार्य उनको चाहिए, मतलब मदद चाहिए, तो वो इनसे कह सकते हैं, इनके सीनियर इनसे, ठीक है, तो ये उनकी भी मदद करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। ये इनके सारे कार्य हैं, ठीक है, किसके, senior clerk cum typist, मतलब ये जूनियर अकाउंट जो असिस्टेंट थे कम टाइपिस्ट, उनका और इनका कार्य लगभग सेम सा होता है, बट इनके अंडर में बहुत सारे लोग होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। इनके अंडर में जूनियर अकाउंट जो असिस्टेंट होते हैं वो होते हैं, ये ध्यान रखना है। सैलरी स्ट्रक्चर लगभग सेम ही है, ठीक है, क्योंकि ये भी फिफ्थ लेवल पे है, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसमें बेसिक सैलरी 29,200 है, उस जूनियर अकाउंट असिस्टेंट में भी इतनी ही थी, ठीक है। और डीएनएस अलाउंस 14,000, एचआरए जो है यहाँ पे होम रेंट अलाउंस जो है 2000 से 8000, और टीए जो है ये 3600 से जो है 7200 के बीच में वेरी करती है। It differ from city to city, मतलब आप किस सिटी में रह रहे हैं, कि सिटी ए में रह रहे हैं, सिटी बी में, सिटी सी में, मतलब आप विलेज में रह रहे हैं या फिर टाउन में रह रहे हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटी में रह रहे हैं, तो इट मे डिफर, ठीक है। तो वो डिफर किसके बीच, इतने के बीच में वेरी करेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इनकी भी जो अगर हम मंथली सैलरी देखते हैं तो वो लगभग 40,000 के आसपास बनती है, 40,000 से 45,000 के ऊपर। हाँ, मैंने आपको एक चीज बताई है कि इसमें एक फायदा ये होता है कि अगर आप जो है गवर्नमेंट हॉलीडे पे वर्क करते हो तो यहाँ पर आपको अलाउंसेस दिए जाते हैं, ठीक है, उसके जो है दोस्तों आपको अलाउंसेस मिलते हैं या एक्स्ट्रा पे किया जाता है उसका। तो यहाँ पे कई लोग जो है सैटरडे संडे या फिर जैसे मान लीजिए कुछ त्यौहार आ गया तो वहाँ पे भी वर्क करके उसमें सैलरी में इंक्लूड करवा लेते हैं, है ना। अब देखिए इनके लिए जो मेडिकल टेस्ट होता है वो उस, इसके लिए भी सी टू चाहिए होता है। Junior account assistant cum typist के लिए भी सी टू चाहिए था, इसके लिए भी सी टू चाहिए रहेगा, ठीक है। यहाँ पर जो है डिस्टेंट विजन सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए, ठीक है, नील विद और विदाउट ग्लासेस, नियर विजन जो है जीरो पॉइंट सिक्स कंबाइंड विद और विदाउट ग्लासेस होना चाहिए, और रीडिंग और क्लोज वर्क इज रिक्वायर्ड, क्योंकि दोस्तों आपको जब आप बैठोगे senior clerk cum typist में बैठोगे, यहाँ पे इसको हटा दीजिएगा, ये जूनियर का नहीं है, सेम जूनियर और सीनियर का सेम ही है, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा, ये सीनियर हम क्लर्क की बात कर रहे हैं, senior clerk cum typist की बात कर रहे हैं, तो इनका और जो जूनियर अकाउंटेंट है उनका सेम रहता है, ठीक है, मेडिकल स्टैंडर्ड। तो आप अगर इस मेडिकल स्टैंडर्ड को क्वालिफाई करते हो तो आपका सिलेक्शन इस पोस्ट पर हो जाएगा। तो मैंने आपके लिए पांचों कैटेगरी के बारे में बता दिया है। उम्मीद करता हूं ये कैटेगरीज अब आपको समझ में आ गई होंगी कि किस पर क्या वर्क होता है, इनका सैलरी स्ट्रक्चर क्या होता है। उसके अकॉर्डिंगली आप जब फॉर्म फिलअप कर रहे होगे तो प्रेफरेंस भी आप दे सकते हो कि आपके मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है, या फिर जो है आप सैलरी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग देना चाहते हो या वर्क के अकॉर्डिंग देना चाहते हो आप प्रेफरेंस, तो आप दे सकते हैं। ये छोटा सेशन था, उम्मीद करता हूँ सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो शेयर करिएगा, और जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा अगर आपको कोई भी डाउट होता है, हम आपके लिए डेफिनेटली उस पर जो है एक सेशन लेकर आएंगे। चलिए मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।